नमस्कार किशन भाईयो मैं हूँ शाहना जोशेन फ्रोम ठाई प्लांट नाश्चरी और अभी आपको जो ये बगीचा दिखा रहा हूँ ये है सागवान की मदर प्लांट और ये जो बगीच अब दिख रहा है ये पंदरा या 20 साल पुराना और हम जो सागवान की प्लांट यानि पौदा तयार करते है तो ये ही प्लांट का बीच से तयार करता हूँ हम लोग और इदार खाली सागवान नहीं है बीच बीच में दुसरा प्लांट भी है जैसे आप देख सकते हैं ये सब सागवान की प्लांट है और बीच बीच में जैसे सफेद कलार का पेड़ दिख रहा है बड़ास आपको ये दूसरा ट्री है इसका कलार भी बहुत अच्छा है और ये बीच से जो हम सागवान की पौदा तयार करता हूँ और भी नेक्स वीडियो में आपको बताऊंगा और जो किसानों के पास ज्यादा जमीन है काम करने का लोग नहीं है और उनके पास भी टाइम कम है तो वो किसान ये बहुचा लगा सकते है इसमें पहला साल में इसको थोड़ा देखबल करना पड़ेगा यानि मैने में दो तिन बार पानी डलना पड़ेगा पहला छे माईने तक करेंगा तो भी चलेगा उसके बाद इसमें पानी डलने का जरूरत नहीं रहेगा और यह आपने आप बड़ा हो जाएगा जब यह बड़ा हो जाएगा तो एक साथ आपको बहुत सारा पैसे भी आ जाएगा और यह जो सगवांटिरी है इससे हाप फानीचर का सब कुछ बना सकते हैं और यह बहुत अच्छा चीज है तो अगर आप इसका बगीचा लगाएंगे तो आपको इन्वेस्मेंट भी ज्यादा करने का जुरूरत नहीं पड़ेगा क्योंकि इसका जो प्लांट है उसका प्राइज भी कम है और यह लगाएंगे तो इधर छाओ भी रहेगा इसका नीचे आप दूसरा काम भी कर सकते है यानि जैसे घर बना सकते है और दूसरा बहुत कुछ है जो आप इसके अंदर कर सकते है क्योंकि इसका नीचे बिलकुल छाओ रहता है यह देखिए नीचे धूप नहीं रहता है और देखिए अप लोग अगर आप लोग के पास ज्यादा जमीन है पड़ा है तो आप यह लगवा दीजिए यह लगवने से आपको टाइम देने का जुरूरत नहीं पड़ेगा और आपका जमीन भी आच्छा रहेगा और यह इसका तो प्राइस कैसा है आप सब को पता है तो आप देखिए सोचके और इसका जो बीज होता है वो अभी इसमें मोर आ रहा है थोड़ा थोड़ा करके यह देखिए मैं जूम करके दिखाता हूँ यह सब मोर आ रहा है अभी देखिए सभी प्लान में मोर आ रहा है अभी यह देखिए यह जगा खाली है इसके लिए दिखा पाया अंदर से नहीं दिखा पाया था क्योंकि इसका जो प्लांट होता है यह पाच फिट छे फिट दूरी पर लागाना पड़ता है और इसका ब्रांच भी कम होता है इसका जो मूल है वो ऐसा होता है एकदम सीधा निकल जाता है एक भी ब्रांच मतलब मोटा वाला ब्रांच नहीं निकलता है यह देखिए चोटा-चोटा ब्रांच निकलता है उसमें प्रब्लम नहीं होता है और यह जो ट्री आप देख रहे हैं इसका डायरेक्स यह होता है देखिए पूरा सिधा उपर तक कोई ब्रांश नहीं मिलेगा आपको सभी ट्रीक है यह देखिए तो यह आप अच्छे रेट में बेश सकते हैं आप सोच के देखिए यह लगाने के बारे में नमस्कार ठाई प्लांट नासरी की तरफ से आप सब कज़ भगा थे और यह प्लांट का जुरूरत रहेगा तो मेरा यह वीडियो के नीचे नमबर दिया रहेगा आप उसमें कॉंटक करिए